हेलो चिल्ड्रेन, आज हम लोग स्टैंडर्ड फाइव लेसन फोर संज्ञा देखेंगे। संज्ञा, बच्चों हम अपने चारों तरफ़ यानी पूरे ब्रह्मांड में जो भी वस्तुओं या प्राणियों को देखते हैं, सबका अपना नाम होता है और हम उन वस्तुओं को उनके नामों से जानते और पहचानते हैं। इन्हीं नामों को हम संज्ञा कहते हैं। बच्चों, आप लोग इस पिक्चर में देख रहे हैं, यह घोड़ा है, आसमान में तारे हैं, पिताजी दफ्तर जा रहे हैं, आकाश और मानस खेल रहे हैं। ऊपर दिए गए चित्रों में घोड़ा, आसमान, तारे, पिताजी, दफ्तर, आकाश और मानस किसी ना किसी के नाम है। इन्हीं नामों को हम संज्ञा कहते हैं। तो अब हम लोग देखेंगे संज्ञा किसे कहते हैं या संज्ञा की परिभाषा। संज्ञा की परिभाषा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं। अब देखेंगे संज्ञा के भेद। संज्ञा के भेद। संज्ञा के तीन भेद होते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। अब हम लोग एक एक करके देखेंगे। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जिस शब्द से किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे गंगा हिमालय से निकलती है, ताजमहल आगरा में है। यहाँ गंगा, हिमालय, ताजमहल, आगरा विशेष नाम है, इसलिए ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। अन्य उदाहरण महात्मा गांधी, सूर्य, चंद्रमा, भारत, दिल्ली, अमेरिका, लाल किला आदि। आगे देखेंगे व्यक्तिवाचक संज्ञा के कुछ और उदाहरण।
सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी आदि एक ही हैं, इसलिए ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में आते हैं। जैसे सूर्य एक ही है, चंद्रमा भी एक ही है और पृथ्वी भी एक ही है, इसलिए ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में आते हैं। महीनों के नाम व्यक्तिवाचक संज्ञा होते हैं। महीनों के नाम भी जैसे जनवरी, फरवरी सब एक एक है, इसलिए वो भी उनके नाम भी विशेष हैं, इसलिए वे भी व्यक्तिवाचक संज्ञा में होते हैं। थर्ड नंबर, फूल, फलों और सब्जियों के नाम जातिवाचक संज्ञा होते हैं, क्योंकि वे एक नहीं अनेक होते हैं। बच्चों यहाँ समझेंगे, फलों, सब्जियों ये एक समूह में होते हैं। फल बोलने से हम लोग बहुत सारे फल, सब्जियों बोले बोलने से बहुत सारे सब्जियां, इसलिए ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में नहीं होते हैं, ये जातिवाचक संज्ञा में गिने जाते हैं। अब आगे देखेंगे सेकेंड नंबर, जातिवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान की पूरी जाति का बोध हो, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे लड़के खेल रहे हैं, मेज पर किताब रखी है। यहाँ लड़के, मेज, किताब जातिवाचक संज्ञा है। अन्य उदाहरण, घड़ी, कुत्ता, देश, शहर, आम, नदी, पहाड़, औरत, हाथी इत्यादि। अब आगे देखेंगे जातिवाचक संज्ञा के कुछ और उदाहरण। समूहवाची शब्द जातिवाचक संज्ञा होते हैं। समूह यानी दल, झुंड, जैसे सेना, कक्षा, गुच्छा, जुलूस, सभा, भीड़, झुंड आदि। सेकेंड नंबर, धातु और द्रव्य पदार्थों के नाम भी जातिवाचक संज्ञा होते हैं। धातु, सोना, लोहा, ये धातु में आते हैं, गिने जाते हैं। दूध, तेल, ये द्रव्य पदार्थ हैं, इसलिए धातु और द्रव्य जातिवाचक संज्ञा होते हैं। थर्ड नंबर, भाववाचक संज्ञा। जिस शब्द से किसी के गुण, दोष, दशा, स्वभाव का पता चले उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे ईमानदारी, बचपना, जवानी, बूढ़ापा, गर्मी, मोटापा, सुंदरता आदि। कुछ संज्ञाएं मूल रूप से ही भाववाचक होती है, जैसे सत्य, परोपकार, ईमानदारी, दुख, सुख आदि।
अब आगे देखेंगे भाववाचक संज्ञा बनाना। व्यक्तिवाचक संज्ञा से हम भाववाचक संज्ञा बनाएँगे। जैसे यहाँ जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा अलग अलग कॉलम है। तो जातिवाचक संज्ञा से हमको भाववाचक संज्ञा बनाना है। जातिवाचक संज्ञा बच्चा, उससे भाववाचक संज्ञा बनाए तो क्या हो गया? बचपन। बूढ़ा, बूढ़ापा। बुरा, बुराई। देव, देवत्व। आगे देखेंगे लड़का, लड़कपन। शिशु, शैशव। माता, मातृत्व। मनुष्य, मनुष्यता। मानव, मानवता। सेवा, सेवक। मित्र, मित्रता। ऊँचा, ऊंचाई। गरम, गर्मी, गर्माहट। मिलना, मिलावट। शत्रु, शत्रुता। गहरा, गहराई। वीर, वीरता। अब आगे हम देखेंगे सर्वनाम से भाववाचक संज्ञा बनाना। सर्वनाम में है मम, मम से भाववाचक संज्ञा बन गया ममता या ममत्व। पराया, परायापन। सम, समता। अहम, अहंकार। अपना, अपनापन, अपना, अपनत्व। स्व, स्वत्व। निज, निजत्व। सर्वो, सर्वस्व। आगे देखेंगे विशेषण से भाववाचक संज्ञा बनाना। विशेषण शब्द है मीठा, मीठा से भाववाचक संज्ञा बनेगा मिठास। ठंडा, ठंडक। गरम, गर्मी। ऊँचा, ऊंचाई। बड़ा, बड़पन। प्यासा, प्यास। हरा, हरियाली। बुरा, बुराई। लाल, लालिमा। डरपोक, डर। भूखा, भूख। वीर, वीरता। गोला, गोलाई। महान, महानता। खट्टा, खट्टास। मोटा, मोटापा। छोटा, छुट्टूपन। सुंदर, सुंदरता। नेक्स्ट देखेंगे क्रिया से भाववाचक संज्ञा बनाना। क्रिया हंसना, भाववाचक संज्ञा हो गया हँसी। लिखना, लिखाई, लिखावट। चलना, चाल। उड़ना, उड़ान। रोना, रुलाई। देना, दान। मिलना, मिलावट। पढ़ना, पढ़ाई। बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आप सभी ने संज्ञा पाठ समझ गए होंगे। धन्यवाद।